वनकम, वंदनम, स्वागतम, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। हेलो दोस्तों, मैं आपके प्रिय दोस्त प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ Gargi Classes के Indian Express के Editorial आइडिया और एक्सप्लेनेशन पेज के डिस्कशन पे। आज डेट है fourteenth of May, Tuesday है। देख लेते हैं आज आर्टिकल कौन-कौन से हैं। देखिए, एक आर्टिकल रियल और फेक पे है। जैसे अभी आपको पता है इलेक्शंस चल रहे हैं और इसके साथ साथ जो है हमारे राइटर्स में ही बताना चाह रहे हैं, जैसे सोसाइटी में बहुत सारे चीज़ें हैं जो फेक चल रही हैं। तो जैसे for example mainly social media की यहाँ बात कर रहे हैं, एक ग्लांस देख लेंगे, ठीक है। इसके अलावा इधर राइट साइड जो है, लेफ्ट साइड जो है फूड प्राइस इन्फ्लेशन के बारे में है कि एक्सपेक्ट किया जा रहा है जून के बाद से जो इन्फ्लेशन है वो थोड़ा कम होगा और उसके साथ साथ जो है आपका मॉनेटरी पॉलिसी जो आएगी नेक्स्ट क्वार्टर्स की, उसमें जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट रेट है उसका जो परसेंटेज है वो कट किया जाएगा, यानी रेट ऑफ इंटरेस्ट जो दिया जाता है, जो रेश जो रेट पे दिया जाएगा इंटरेस्ट वो कम किया जाएगा, किसके द्वारा, आरबीआई के द्वारा, ऐसा माना जा रहा है। देख लेते हैं क्या है वो। इसके अलावा नेक्स्ट आर्टिकल इधर जो है आपको पता होगा कि जो वुमेन रेसलर हैं हमारे इंडिया की, उनके द्वारा जो है एलिगेशंस लगाए गए थे हेड ऑफ the wrestler, इसके हेड जो मिस्टर ब्रिज भूषण है उनके ऊपर जो है अब केस फाइल हो चुका है, that means actions उठाए गए हैं, ठीक है। अपेक्स कोर्ट के द्वारा फाइनल इसमें जो है इन पे आईपीसी के सेक्शंस के अकॉर्डिंग चार्जेस लगा दिए गए हैं। तो ये जो है राइटर यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा फर्स्ट स्टेप जो है एक बैटल वोन का मान रहे हैं, किसके लिए, फॉर the women's के लिए, ठीक है। तो क्या है देख लेंगे। इसके अलावा नेक्स्ट आर्टिकल जो है इधर राइट साइड में, अभी आपको पता होगा कल ये परसों की बात है, सीबीएसई के ट्वेल्थ का रिजल्ट निकला है। तो राइटर यहाँ पे तीन इशू रेस कंसर्न रेस कर रहे हैं आज, आज के टाइम के जो स्टडी इन्वायरमेंट है या स्टडी को जिस तरीके से लिया जा रहा है उस पर रेस कंसर्न कर रहे हैं, देख लेते हैं। और आइडिया पेज से एक आर्टिकल और एक्सप्लेनेशन से तीन आर्टिकल है, काफ़ी सारे आर्टिकल्स हैं। तो शुरू करते हैं हम आर्टिकल डिस्कशन। तो सबसे पहले इस वाले जो आरबीआई है इसमें मैं एक बार बता देती हूँ आपको। देखिए, आपको पता होगा कि अभी जो अभी लास्ट मार्च में जो है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का जो है रिपोर्ट निकली थी, जिसमें बताया गया है कि इन्फ्लेशन जो है फोर पॉइंट एट फाइव से थोड़ा डाउन हुआ है फोर पॉइंट एट थ्री, यानी पॉइंट्स में थोड़ा सा कम देखने को मिला है। और इसके साथ साथ जो है ये किसकी रिपोर्ट है, ये एनएसओ की रिपोर्ट है, ठीक है। ये हर क्वार्टर्स में निकलती है। देखिए ये डेटा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ जब हम पूरे साल का जब कैलकुलेशन करते हैं तो उसमें ये काम आता है। लेकिन हमें क्या होता है कि हर जो तीन महीने का क्वार्टर होता है, चार क्वार्टर्स होते हैं हर हर तीन महीने के बीच में, तो हर एक महीने का जब हम देखते हैं पूरे साल का धीरे धीरे, तो एक बहुत लंबा एक प्लान पता चलता है क्या चल रहा है कैसे। और रही बात कोर इन्फ्लेशन की, तो राइटर यहाँ बता रहे हैं कि अभी थोड़ा सा मेन है, रिमेन है वैसे ही। कोर इन्फ्लेशन क्या होता है, जिसमें फूड और फ्यूल को ऐड किया जाता है, ठीक है। और इसमें जो फूड का इन्फ्लेशन है जो फूड का इन्फ्लेशन है वो आपके 8.5 से लेकर 8.7 तक थोड़ा सा जो है बढ़ गया है, ठीक है। तो ये काफ़ी एक्सेसिव है और अभी जो है माना जा रहा है कि अब धीरे धीरे जो है आपके और भी चीज़ें जैसे for example cereal, meat, fish, egg, vegetable, pulses जो है इनके इन सारे सेगमेंट्स में थोड़ी सी ये है कि इन्फ्लेशन रिमेन ही रहेगी, या तो बढ़ेगी थोड़ी बहुत या फिर इतनी ही रिमेन रहेगी। और राइटर थोड़ा सा जो यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो ये है, आईएमडी के द्वारा जो रिपोर्ट दी गई है कि इस बार जो जून के मिड ऑफ द जून से जो हमारा साउथ वेस्टर्न मानसून आएगा वो काफ़ी अच्छा आएगा, ठीक है। ये होप है, मतलब अच्छा आएगा। तो इससे क्या होगा कि आपका जो फूड शॉर्टेज है या फिर जो क्रॉप है वो काफ़ी अच्छी होगी, ठीक है। और इंडिया का जो स्टॉक कम हो कम हो गया है वो वापस हम रीगेन कर पाएंगे, ठीक। इसके साथ साथ जो है यहाँ पे यही बात है। और इससे क्या होगा कि आपके देखिए, क्योंकि आपको पता है कि हमारा जो एग्रीकल्चर है वो पूरा पूरा मानसून पे है। जो मानसून अच्छा नहीं होता, डेफिशिएंट होता है, तो आपकी जो क्रॉप है वो ज़्यादा नहीं होती, तो आपकी नॉर्मली जो प्राइस है वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज़ हो जाता है, ठीक है, डोमेस्टिक लेवल पे, ठीक। तो इस तरीके से और इन्हीं बेसिस पे जो है आपकी जो मॉनेटरी पॉलिसी है वो भी होती है। तो अभी इन्होंने कहा कि जो आपका फूड इन्फ्लेशन है वो एट परसेंट तक है। और आरबीआई की जो गवर्नर शक्तिकांत दास जी हैं उन्होंने ये बात बोली है कि देखिए हाई फूड इन्फ्लेशन और फ्यू इन्फ्लेशन जो है वो जनरलाइज हो जाएगा धीरे धीरे, ठीक है। और एक्सपेक्टेशंस हैं, लेकिन बाकी देखिए एक्सपेक्टेशंस पे ये उतरती है नहीं उतरती, इम्पैक्ट अगर नहीं होगी तो फूड प्राइस जो है और भी ये बढ़ेगा आने वाले टाइम पे। और यहाँ पे थोड़ा सा जो है बाहर के इंटरनेशनल लेवल पे भी बताया, जैसे यूएस का फेडरल रिजर्व देख लीजिए, तो उन्होंने अभी बताया कि वहाँ पे इन्फ्लेशन जो है अभी 3.5 से 3.2 पे हुआ है, थोड़ा सा कम हुआ है। तो अब फेडरल ये बोल रही है कि अब जो है हम इनका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, यानी उनका जो सेंट्रल बैंक है जो लोगों को लोन या बैंक को जो पैसा देती है, जो लोन के थ्रू लोगों के पास पहुंचता है, उसकी जो ब्याज की दर है, किस ब्याज, मतलब अगर सौ रुपये भी दे रहे हैं तो कितनी ब्याज दर लगेगी, दो परसेंट तीन परसेंट है ना, तो उसकी रेट कम करने की बात कर रहे हैं ताकि मनी का फ्लो बढ़े, ठीक है। और इसी तरीके से अटलांटिक, जैसे कि for example European central bank ने भी बोला है, यूके ने, कि जून में जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है रेट कट किया जाएगा। और उसी बेसिस पे जो इंडिया के आरबीआई ने उन्होंने भी एक्सपेक्ट किया है कि ट्वेंटी ट्वेंटी फोर फाइव के मिड ऑफ द जून के आसपास हमारा इन्फ्लेशन चार पॉइंट फाइव जो आज आठ परसेंट है स्पेशली फूड का, ओवरऑल सिक्स परसेंट क्रॉस है आपका, तो वो कम होने की जो है एक्सपेक्टेशंस हैं। और इसी तरीके से जो है क्योंकि आपकी मॉनेटरी पॉलिसी भी बनेगी, ठीक है, तो उम्मीद की जा रही है, होप सो इन्फ्लेशन थोड़ा सा बैलेंस रहे। देखते हैं नेक्स्ट जून में मानसून के बाद काफ़ी चीज़ें और क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। देखिए ये वाला जो आर्टिकल है ना, इसमें क्या है, देखिए इसमें एक्चुअली डेटा वेटा तो कुछ है नहीं, बताया नहीं है, एक जनरलाइज स्टोरी की फॉर्म में बताई है, लेकिन मैं आपको एक क्रिस्प बता देती हूँ कि क्या है। देखिए राइटर बता रहे हैं शुरुआत अपने बचपन से करने की, जैसे हमें बताया जाता है कि आपको कभी भी पॉलिटिशियन पे ट्रस्ट नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि बिफोर इलेक्शन और आफ्टर इलेक्शन में ना इनमें जो है एक ऑनेस्टी नहीं रहती है। बिफोर इलेक्शंस में ये बहुत कमिटमेंट करते हैं, आफ्टर इलेक्शंस में जो कमिटमेंट है वो कई बार ऐसा हो जाता है कि हमने कब किया, हमने कब बोला, है ना। तो उसी तरीके से राइटर यहाँ पे ये कंसर्न रेज कर रहे हैं कि आज के टाइम पे हमारा जो सोशल मीडिया है ना वो इतने ज़्यादा डेटा या इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन का बम्बार्डमेंट कर रहा है, हमें पता ही नहीं है, हम जो भी इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं ये डीप फेक की तरह चेहरा लगाया हुआ है या रियल है, ये कुछ नहीं पता चल रहा। इवन राइटर कह रहे हैं एक लेवल पे आप जाके जो डीप फेक होती है ना, आपको पता है कि जैसे फेस चेंज करके एडिट कर देना, तो राइटर बता रहे हैं कि डीप फेक एक लेवल पे जाके आप फिर भी जो है आइडेंटिफाई कर सकते हैं। आप जैसे फॉर एग्जाम्पल हर चीज़ की प्रोग्रामिंग होती है, ठीक है, प्रोग्रामिंग के लैंग्वेज होते हैं और जो आईपी एड्रेस है इसके द्वारा लोकेशन ट्रैक किया जा सकता है। इवन प्रोग्रामिंग से आपको ये पता चल जाएगा कि किसने एडिट किया है, किस ऐप के थ्रू एडिट किया है। लेकिन आपके पास जो मिलने वाला डेटा है, ठीक है, उसको पता लगाना बहुत मुश्किल है। जैसे फॉर एग्जांपल राइटर बता रहे हैं सोशल मीडिया आज के टाइम पे क्या है, जैसे अगर आप शॉर्ट्स देख रहे हो, यूट्यूब हो या कोई भी सोशल मीडिया, उनमें बहुत सारे इतना बम्बार्डमेंट है इन्फॉर्मेशन का, आप अगर एक इन्फॉर्मेशन लेके भी बैठोगे तो आपको समझ ही नहीं आएगा ये सोर्स कहाँ से है, कहाँ से बोला है भाई। अब जैसे मान लो अगर आपको बोला जा रहा है फॉर एग्जाम्पल कि कम्युनल वायलेंस है इंडिया में बहुत ज़्यादा, ठीक है, या पर्टिकुलर ये बोला जा रहा है पर्टिकुलर एक जो रिलीजन है उसको दूसरे रिलीजन से जो है बहुत ज़्यादा बहुत डेंजरस है, या पर्टिकुलर कोई और चीज़ें फैलाई जा रही हैं, मिस इन्फॉर्मेशन फैलाई जा रही हैं, तो इसका रो सोर्स कहाँ है, आपने कहाँ से लिया, ये चीज़ें किसी को नहीं पता है, ठीक है। तो राइटर जो है यहाँ कंसर्न रेज कर रहे हैं और सबसे बड़ी बात राइटर कह रहे हैं कि जो चीज़ मेनली जो सोशल मीडिया ने क्या किया है, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन एक ही बार में बहुत ज़्यादा ओवर इन्फॉर्मेशन का जो है बर्डन हम पे डलता जा रहा है, जिससे जो एक्यूरेसी है वो कहीं ना कहीं डीप डाउन होती जा रही है, ठीक है। तो इसलिए रियलिटी है या फेक है या आ, क्या है पता नहीं चलता, लेटर ऑन बहुत टाइम लग जाता है जब तक हमें पता चलेगा और हम जो है हमें फूल बनाया जाता है बहुत लंबे टाइम तक, ठीक है। तो ये चीज़ इस पूरे ओवरऑल आर्टिकल में इसमें राइटर ने बताया। बाकी इसमें कोई सजेशंस, डेटा, फैक्ट ऐसा कुछ है नहीं, इसलिए मैंने, क्योंकि आज आर्टिकल्स भी बहुत ज़्यादा हैं तो मैंने कहा ज़्यादा जिसमें डेटा वगैरह नहीं है तो उसको थोड़ा एक बार रीड करके मैंने कहा जैसे थोड़ा ग्लांस दे देते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट आर्टिकल पर चलते हैं। देखिए ये वाला आपको इशू पता होगा मिस्टर ब्रजभूषण का कि जो हमारी जो रेसलर्स थी उन्होंने उनके साथ इन्होंने मिसबिहेव किया है, सेक्सुअल हरासमेंट का केस जो है चार्ज लगा था। ये फॉर्मर रेसलिंग फेडरेशन के हेड थे मिस्टर ब्रजभूषण और ये एमपी भी थे लोकसभा के, ठीक है। तो छः बार में से छः बार लोकसभा इलेक्शन में से पाँच बार जो हैं ये चुने गए हैं अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी से, ठीक है। आयरनी देखिए आप इन, इस इंसान के। खैर अब जो है अपेक्स कोर्ट ने क्या करा है, डिसीजन दे दिया है सेक्शन 354 का और सेक्शन 354 ई ऑफ आईपीसी सेक्शन के तहत, ठीक है। अब इन पे केस चल रहा है और अब जैसे इसी को जो है एक राइटर भी बता रहे हैं और विनेश फोगट जो हैं रेसलर है, उन्होंने कहा कि देखिए हमें आज बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, विदाउट फियर हम खड़े हैं और ये मैसेज भी हमने बृजभूषण को पहुँचा दिया कि हम तब तक नहीं हटेंगे जब तक हमें जस्टिस नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये राइटर भी इस चीज़ को जो है एक बहुत ही अच्छा जो है स्टेप मान रहे हैं, क्योंकि आपको पता है कि देखिए हैशटैग मी टू मूवमेंट है ना 2016।
से इंडिया के लिए नहीं वर्ल्ड लेवल पे बहुत सारे केसेस मिलने को मिले हैं। जैसे एक्टर और कॉमेडियन मिस्टर बिल कॉस्बी जो है 2021 के में भी उनके ऊपर केस हुआ था। इसके अलावा न्यूयॉर्क में हॉलीवुड के जो हार्वे विंस्टन है, ये केस बहुत चर्चा में था, तो उनके ऊपर भी है कि सेक्सुअल हरासमेंट के इन्होंने अपने जो एक्ट्रेस होती हैं, ठीक है, कास्टिंग काउच वाला सीन, ठीक, तो इनके लिए तो राइटर बता रहे हैं कि यही चीज़ राइटर बता रहे हैं कि ये बहुत ही एक बहुत बड़ा अच्छा एक स्टेप है वुमेंस के लिए कि आपको अपनी रेज कंसर्न रेज वॉइस करनी है तब तक जब तक आपको जस्टिस नहीं मिले, बैकआउट नहीं करना है, गिव अप नहीं करना है, ठीक है। और इसके साथ साथ जो है इसके साथ साथ जो राइटर एक और चीज़ ये बता रहे हैं कि अभी ना फ्रांस में भी अभी can can film का फेस्टिवल होने वाला है, तो इसमें ये माना जा रहा है कि बहुत सारे लिस्ट ऐसे निकलने वाले हैं जिन लोगों को सेक्सुअल हरासमेंट के तहत बताया जा रहा है कि इन लोगों ने अपने कलीग्स के साथ या एक्टर्स के साथ मिसबिहेव किया है। तो यहाँ पे राइटर थोड़ा सजेशन दे रहे हैं कि अगर ऐसा कुछ होता है तो आप प्लीज़ इसको रेज करिए, कंसर्न रेज करिए, क्योंकि ये अब जैसे अपेक्स कोर्ट का ये हुआ है कि फाइनली, क्योंकि देखिए आप इंडिया में एक पॉलिटिशियन हैं, ठीक है, और उनके ऊपर भी केस फाइल हो गया है, तो मतलब एक बहुत बड़ा अचीव अचीवमेंट है, है ना। तो इसी में एक जो है राइटर मोटिवेट कर रहे हैं। ऑल्दो जो है बृजभूषण की फैमिली से उनके बेटे जो हैं उनके कॉन्स्टिट्यूएंसी से नॉमिनेट हुए हैं इस बार। बाकी देखते हैं इलेक्शंस के रिजल्ट में कौन जीतता क्या है, कौन क्या है। तो ये एक आर्टिकल था, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। देखिए अभी सीबीएसई का ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम आया है, तो राइटर यहाँ है ना थोड़ा कंसर्न रेज कर रहे हैं इस चीज़ के लिए कि हम जो ट्वेल्थ के बोर्ड्स के टॉपर्स होते हैं उनको बहुत ही सक्सेसफुल की तरह हम जो है परफॉर्मेंस, उनके performance specially physics, maths, chemistry में जो स्कोर्स लेके आते हैं, हम उनकी सक्सेस स्टोरी को गाते हैं, है ना। तो यहाँ पे राइटर यही बता रहे हैं कि यहाँ मुझे मतलब राइटर अपना कंसर्न रेज कर रहे हैं कि मुझे तीन इशू यहाँ दिख रहा है। क्या है? सबसे पहला इशू तो ये है कि आपका सबसे बड़ी बात यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा अलायंस चल रहा है किसका, स्कूल का और ट्यूशन का। क्या होता है, आप स्कूल ज्वाइन करते हो, स्कूल ज्वाइन के बाद बहुत सारे ट्यूशन्स इनके साथ लगे होते हैं, फॉर एग्जाम्पल कोचिंग सेंटर्स होती हैं, कि एक माइंडसेट बना दिया कि बच्चा स्कूल जाएगा नाइन टेंथ के बाद तो उसे कोचिंग लेनी ही लेनी है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, राइटर यहाँ ये बता रहे हैं कि जो एक जॉय ऑफ लर्निंग थी ना वो डिसअपियर हो चुकी है क्लासरूम से, पहली बात, ठीक। इसके साथ साथ जो है यंग स्टूडेंट्स को जो है ये स्पेसिफिकली चाहे वो साइंस हो, चाहे वो पोएट्री हो, चाहे वो हिस्ट्री हो, वो चाहे मैथमेटिक्स हो, इसमें जो है एक रिलैक्स्ड हो के चीज़ों को लर्न या प्रैक्टिकली फॉर्म में ना बताते हुए रोट लर्निंग पे फोकस किया जाता है। और उसी का ही नतीजा कहीं ना कहीं क्या होता है कि वो एक वॉरियर की तरह हो जाता है कि हमें जो है अब जैसे वीकली टेस्ट देना है, डेली टेस्ट देना है, मंथली टेस्ट देना है, ठीक है, मैथमेटिकल ओलंपियाड में पार्टिसिपेट करना है, बोर्ड्स एग्जाम देने हैं। इसके अलावा हाई स्टैंडर्डाइज जैसे test for example IIT, JEE, NEET, CUET, इन सब चीज़ों को पीछे जो है बच्चा लग जाता है, जिसकी वजह से उसकी क्रिएटिविटी जो है वो ख़त्म हो जाती है यंग एज की, और वो जो जॉय ऑफ लर्निंग है वो कहीं भी नामो निशान नहीं रहता इस स्टडी के रेस में, ठीक है। तो राइटर कह रहे हैं कि अब जैसे यहाँ पे क्या होता है कि बच्चा जैसे अगर 500 में से 499 बोर्ड एग्जाम में आ जाता है और अगर कोई और बच्चा है जो नहीं लाता तो उसको भी कहीं ना कहीं वो जो है माना जाता है, ठीक है। और अब जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे राइटर बता रहे हैं कि एक पोएम पैब्लो नेरुदा के द्वारा बताया हुआ कि फिजिक्स, देखिए कोई भी चीज़ तभी अच्छी होती है जब उस पर एक्सपेरिमेंट करा होता है, आपने कुछ रिसर्च करके बताई होती है, चाहे वो पोएम हो, चाहे वो हिस्ट्री हो, चाहे वो मैथ्स हो, कुछ भी हो, ठीक है। मतलब राइटर यहाँ प्रैक्टिकल चीज़ों की जो है इम्फेसाइज कर रहे हैं रेदर देन रोट लर्निंग की, कि रट्टाफिकेशन लगाओ, मैथ्स फिजिक्स में आप हंड्रेड बाई हंड्रेड लेके आओ, केमिस्ट्री सब में, भले उस बच्चे को पता ना हो कि इसका क्या यूज़ है, लाइफ में क्या यूज़ करने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे राइटर यहाँ महात्मा गांधी की भी the story of my experiment with truth की बात कर रहे हैं कि यहाँ पे एजुकेशन ना क्वालिटेटिव मैटर करती है रेदर देन क्वांटिटेटिव, ठीक है। लेकिन हम यहाँ क्वालिटेटिव पे जो है फोकस कर ही नहीं रहे हैं, क्वांटिटेटिव पे फोकस कर रहे हैं। और हमने अपने बच्चों को एज अ जो टॉपर्स होते हैं, राइटर बता रहे हैं कि हमने मशीन बना दिया है, स्कूल से कोचिंग, कोचिंग से स्कूल, स्कूल मॉर्निंग से लेट नाइट, ठीक है। और एक हॉर्स की तरह वो बस भाग ही रहे हैं एक के पीछे एक, ठीक। एक तो ये कंसर्न है। दूसरी चीज़ जो इन्होंने बताई है कि अगर आप प्लीज़ let be honest, अगर आप एक्सेप्ट करे करोगे ना, जो टॉपर्स होते हैं ना स्कूल्स के, वो ऑलरेडी प्रोग्राम्ड होते हैं, ठीक है। उन्हें बस बता दिया जाता है कि आपको यही करना है, बाकी कोई क्रिएटिविटी नहीं होती। अब जैसे अगर आप राइटर बता रहे हैं, उनसे पूछोगे ना कि what is your life, your what is your aim in life, तो वो मोस्टली है ना अपना जो लाइफ बताते हैं ना, वो अपने मार्कशीट के बेस पे बताते हैं, अपने स्टैंडर्डाइज के बेस पे। मतलब जैसे अगर वो अच्छा स्कोर करते हैं तो वो कहेंगे या तो मैं एक कंप्यूटर इंजीनियर बनूंगा, या मैं एक डॉक्टर बनूंगा, या फिर एक आईएएस ऑफिसर बनूंगा, ठीक है। इनमें से कोई भी ये बात नहीं बोलता कि मुझे एक फिल्म मेकर बनना है ऋत्विक घटक की तरह, या मुझे एक सोशल एक्टिविस्ट बनना है मेधा पाठक की तरह, या एक हिस्टोरियन बनना है रोमिला थापर की तरह, या साइंटिस्ट बनना है सीवी रमन की तरह। ये चीज़ें नहीं हैं हमारे स्टूडेंट्स में, ठीक है। इसके साथ साथ जो है राइटर बता रहे हैं कि यहाँ होमोजेनाइजेशन बहुत ज़्यादा होता है टॉपर्स का, एक सेम वे में चलना है, ठीक। तो इससे क्या होता है कि राइटर बता रहे हैं कि जब आपका एजुकेशन जो है अगर इग्नाइट करने में लोगों, बच्चों को अगर वो ये बताने में सक्सेसफुल नहीं है कि वो एक्चुअल में क्या है, वो क्या प्रोडक्ट है, उसके अंदर में क्या कैपेबिलिटीज़ है, तो आपके फिजिक्स में hundred by ninety nine, mathematics में हंड्रेड बाई हंड्रेड, केमिस्ट्री में ninety by ninety eight, biology में नाइन्टी सेवन, इंग्लिश में नाइन्टी नाइन लाने का कोई यूज़ नहीं है, यहाँ पे राइटर कह रहे हैं, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ ये जो है ये मैन्युफैक्चरिंग हो रही है बंच ऑफ टॉपर्स की और कुछ भी नहीं है, ठीक है। तीसरी चीज़ जो है राइटर कंसर्न रेज कर रहे हैं वो ये है कि I am not sure that कि uh, जो बच्चे जैसे फॉर एग्जांपल एक मिनट, इसमें जो बता रहे हैं कि जैसे फॉर एग्जांपल बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं बोर्ड्स एग्ज़ाम के हिसाब से अपने लाइफ को भी डिसाइड कर लेते हैं। जैसे बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो 90% लाते हैं, तो राइटर बता रहे हैं कि यहीं से एक चीज़ शुरू हो जाती है फेलियर की स्टोरी, ठीक है। उन्हें लगता है कि अगर मैं 95, 99 नहीं लाया that means मैं फेल हूँ, मेरी कैपेबिलिटी नहीं है, ठीक है। और वो खुद जो है अपने आप में पूरे लाइफ शेम और गिल्ट के साथ रहने लग जाते हैं। और इसके साथ साथ राइटर यहाँ एक चीज़ बता रहे हैं, जो मिडिल क्लास फैमिली के पेरेंट्स होते हैं ना, वो अपने बच्चे को कहीं ना कहीं कमोडिटी की तरह देखते हैं, किस चीज़ के लिए, प्लेसमेंट अच्छा हो जाए, सैलरी अच्छी हो जाए, और वो भी खुद अशेम्ड फील करते हैं जब उनका बच्चा इन जैसी चीज़ों को एक्वायर करने में फ़ेल होता है या विनिंग नहीं हो पाती है, ठीक है। तो राइटर यहीं बता रहे हैं कि यहाँ पे एक तरीके से ये वॉयलेंस है उन बच्चों के साथ, मेंटल स्टेटस के साथ, जिसकी वजह से वो सुसाइड करने तक चले जाते हैं, क्योंकि उन्हें एक रैट रेस में फंसा दिया जाता है, ठीक है। तो ये एक हाई टाइम है, अभी हमें हमें सोचने की ज़रूरत है कि हमें पर्पस क्या है हमारे एजुकेशन का, हम क्यों पढ़ रहे हैं किसी भी चीज़ को, हमारा क्या यूज़ है उस पढ़ाई का, ठीक है। तो यही बात राइटर यहाँ बता रहे हैं कि तो हमें जो है हमें फाइंड जॉय को देखना है, यूनिक ट्रेड्स देखनी है। जैसे कि अगर कोई पर्सन है, ज़रूरी नहीं है, जैसे फॉर एग्जांपल ये चीज़ हमारे यूपीएससी एग्जाम में भी अप्लाई होती है कि अगर ज़रूरी नहीं है कि किसी का यूपीएससी नहीं निकला चार पाँच साल से भी लगने, तो it's okay, शायद उसके पास कोई और कैपेबिलिटी है, शायद वो किसी और चीज़ के लिए बना है या बनी है, ठीक है। इसके साथ आप इस यूपीएससी के बेसिस पे अपने पूरे लाइफ को जज करना बहुत ही गलत चीज़ है। तो सेम क्या है, सोचो हम तो इतने बड़े मेच्योर हैं, I think कि सबने यूजी करके तो रख रखा होगा, ये तो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बच्चों के साथ इतना कंपेयर होता है। तो यहाँ पे राइटर भी यही बता रहे हैं कि आपकी हर एक की यूनिक ट्रेट्स होती हैं, क्वालिटीज़ होती हैं, ठीक है, अपना खुद का एक एप्टीट्यूड होता है, तो उसमें एक जॉय, अपनी खुशी को ढूंढिए, ठीक है। एक वर्क का कोई भी काम कर रहे हो तो उसका डोमेन होना चाहिए, ठीक है। लेकिन राइटर कह रहे हैं एक दुख की बात यह है कि हमारा जो स्कूल लाइफ है ना, उसने इस चीज़ को पहचानने में फ़ेल किया है बच्चों को। क्यों? क्योंकि हमेशा स्कूल में क्या होता है कि standardise marksheet, mark friendly, discipline products, इन चीज़ों पे मतलब एक फिक्स दायरे में रहने पे फोकस किया जाता है, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि जैसे फॉर एग्जांपल अगर कोई बच्चा है, जैसे जैसे फ्रंट बेंचर होता है और बैक बेंचर होता है, अगर ये कुछ शैतानी भी करता है तो, तो ये पूरा जो आगे का ग्रुप है इसको अलग कर देता है, है ना। तो क्या होता है कि जब बच्चा आउट ऑफ the box भी सोचता है ना अपने क्लास में, तो वो पूरी की पूरी जो कम्युनिटी है उस बच्चे को टारगेट करके अलग रख देती है, ठीक है। जबकि राइटर बता रहे हैं कि वो बच्चा बहुत क्रिएटिव होता है अपने इसमें। तो वही बात है, राइटर यहाँ बता रहे हैं कि स्कूल काफ़ी हद तक क्रिएटिविटी को मारने में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है बच्चों के साथ। तो अब देखिए आने वाले टाइम पे क्या होता है कि हमें राइटर बता रहे हैं कि हमें इस पर काम करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो नेक्स्ट आर्टिकल पर चलते हैं।
देखिए यहाँ पे नेक्स्ट आर्टिकल आइडिया पेज से एम्प्लॉयमेंट स्टोरी के बारे में बता रहे हैं कि क्या है। अभी देखिए राइटर इसमें ना एनएसएसओ के डेटा यूज़ कर रहे हैं कब से, 1983 से 2023 तक, और पूरा एनालाइज किया है कि हमारे इंडिया में कितने लोगों की जॉब बढ़ी है, कितने लोगों की सैलरी बढ़ी है, कहाँ हमारी कमी रही है, कहाँ अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा है, क्या है रूरल एरिया का क्या है, अर्बन का क्या है, वुमेंस का क्या है, ओल्ड एज का क्या है, ये सारे परफॉर्मेंस डेटा के फॉर्म में बताया। ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, तो देख लेते हैं। देखिए इसमें राइटर बता रहे हैं कि इसमें हमने जो है 83 से जो है देखा है कि जो लोग वर्किंग फील्ड में हैं, स्पेशली इसमें जो है मेनली इन लोगों ने प्रिंसिपल एम्प्लॉयमेंट को लिया है। प्रिंसिपल एम्प्लॉयमेंट वो लोग होते हैं जो मेनली ईयर पूरे साल के लिए कमिट होते हैं काम से, ठीक है। अब जैसे फॉर एग्जांपल कुछ लोग सीजनल वर्क करते हैं, जैसे आपने सुना होगा फ्री लांसेस का नाम सुना होगा, that means जैसे कोई प्रोजेक्ट है, चाहे वो एक महीने का दो महीने का ही होता है किसी कंपनी का, तो आप फ्री लांसेस के थ्रू उस कंपनी से जुड़ते हो, आप क्योंकि स्पेशलिस्ट हो उस फील्ड का और आपने काम किया और आप मूव ऑन हो गए अपनी सैलरी लेकर, ठीक है। तो उन लोगों को इसमें ऐड नहीं किया गया है। इन, इस सर्वे में जो है इन्होंने बताया एनएसएसओ के सर्वे में हमने उन लोगों को लिया है जो पूरे साल तक एक कंपनी में लगे हुए हैं काम करने के लिए, ठीक है। तो इसके हिसाब से जो है अगर आप देखोगे तो डेटा बता रहा है कि 2017 तक, ठीक है, 2022 17 से 23 तक अगर आप देखोगे तो 80 मिलियन एडिशनल एम्प्लॉयमेंट जो है ग्रोथ बढ़ी है, नियर अराउंड 3.3% ग्रोथ एनुअली बढ़ी है। और अगर हम बात करें हायर जो पॉपुलेशन ग्रोथ है वो इसी टाइम बढ़ी है पूरे 1883 के बाद, सॉरी 1983 के बाद से, ठीक है। स्पेशली अगर आप बात करोगे तो rural, urban, manufacturing, agriculture, construction service, age segment, specially women वगैरह के द्वारा इन एरिया में काम ज़्यादा किया गया है। अगर हम बात करेंगे तो राइटर इसमें बता रहे हैं कि आप अगर वुमेंस का पार्टिसिपेशन देखोगे तो 8% एनुअली बढ़ा है और वुमेंस के साथ साथ अगर काम में ज़्यादा लोग लगे हैं तो वो हैं ओल्डर सिटीज़न। तो राइटर यहाँ एक क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि भैया अगर आप बात करोगे कि ये जो वुमेंस और ओल्डर एज हैं वो लोग क्यों काम ज़्यादा करते जा रहे हैं एज़ कंपेयर पहले के टाइम पे, तो यहाँ पे राइटर बता रहे हैं कि एक कॉमन सा जो है आर्ग्यूमेंट हम देख ये सकते हैं कि पहली बात तो देखिए ये है कि वुमेंस के लिए जो है पहले से जो चॉइस है वो काफ़ी इंक्रीज़ हो गया है, ठीक है, डिस्ट्रेस काफ़ी डिक्रीज़ हो गया है और पॉसिबिलिटीज़ जो है वो काफ़ी बढ़ गई हैं। जैसे फॉर एग्जांपल इंफ्रास्ट्रक्चर्स का हो, केयर का हो, होम रिलेटेड जो वर्क्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबल हो गई हैं वुमेंस के लिए। और ओल्डर्स के लिए तो ये है कि अब जैसे दूसरी चीज़ ये है कि आपका जो ओल्डर है उनका तो 1980 से ही ये चीज़ देखी गई है कि वुमेन पार्ट जो ओल्डर ओल्ड एज के लोग हैं वो, वो का, काफ़ी जो है लंबे टाइम से वर्क्स पे ही लगे हुए हैं, ठीक है। इसके साथ साथ जो है अगर हम बात करते हैं इकोनॉमिक सेक्टर की, तो इन्होंने बोला है कि मैन्युफैक्चरिंग और कंस्ट्रक्शन में जो है 3.5 का मैन्युफैक्चरिंग में और कंस्ट्रक्शन में 5.9 का एनुअली ग्रोथ देखने को मिली है इंडिया में, ठीक है। इसके साथ अगर हम बात करते हैं एग्रीकल्चर सर्विस की, तो इसमें मेनली बोला है कि देखिए क्रॉपिंग सेक्टर जो है वो नॉर्मल रहा है, लेकिन उसमें लाइव स्टॉक और फिशरी काफ़ी इंक्रीज़ हुआ है।
ठीक है। इसके साथ साथ जो है इन्होंने बोला है कि अगर हम ग्रोथ देखें तो उसमें जो है मेनली टोटल ग्रोथ एग्रीकल्चर में बोला है कि 80 million large part of 44 million जो है इनमें से टोटल वर्क में से जो है लोग हैं एक्चुअल में अनपेड वर्कर्स हैं, ठीक है, स्पेशली सेल्फ एम्प्लॉयड वाले, जैसे खुद की जो स्ट्रीट जैसे ठेली लगाना या छोटा सा स्टॉल खोलना या खुद की शॉप रखना, ये ठीक है, तो ये जो है अन सेल्फ एम्प्लॉयड वाले हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ जो है इन्होंने बोला है कि काफ़ी ज़्यादा एंटरप्रेन्योरल वाला जो स्टेटस है वो भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, ठीक। और इन्हीं चीज़ों को बढ़ाने के लिए भी जो है सरकार के द्वारा प्रधानमंत्री जो आपकी मुद्रा स्कीम है, योजना, मुद्रा योजना जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा सपोर्टिव रही है, ठीक है। आ, लेकिन थोड़ा फिर भी जो है डिस्पर्स्ड रही है। जैसे अगर इसका अभी तक का इन्वेस्टमेंट देखें तो तेईस लाख करोड़ जो है अभी तक दिया गया है, कितने लोगों को, तीन सौ अस्सी मिलियन लोगों अकाउंट्स को, ठीक है, और 2015-16 से लेकर 2022 तक, ठीक है। और इस ये मेनली किस चीज़ के लिए था, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के लिए था, ठीक है। तो यहाँ पे राइटर बताना है कि काफ़ी लार्ज अमाउंट में गवर्नमेंट ने जो है हेल्प करी है। इसके साथ साथ जो है डायरेक्ट कैश ट्रांसफ़र ने भी जो है एम्प्लॉयमेंट जनरेशन में काफ़ी सपोर्ट किया है, ठीक। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं ग्रोथ की, ठीक है, देखिए तो यहाँ पे एक डिज़ायरेबल जो है सस्टेन ग्रोथ है, लेकिन बात राइटर बता रहे हैं कि जो है थोड़ा सा और होना चाहिए था। अगर हम बात करें 2017 से 2022 तक की, तो जो सैलरी वगैरह है, ठीक, वो चीज़ इतनी ज़्यादा इम्प्रूव नहीं हुई है। तो अगर इम्प्रूव भी नहीं हो तो ज़्यादा डिक्रीज़ भी नहीं हुई है, ठीक है। जैसे अगर आप पाँच साल के देखोगे तो राइटर बता रहे हैं सैलरी और वेजेस जो है six point six percent nominal terms में ही रहा है, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो that means हर साल वन पॉइंट टू परसेंट के हिसाब से ही जो है थोड़ा ऊपर नीचे हुआ है, इन्फ्लेशन के हिसाब से जो है एडजस्ट हुआ है, ठीक। तो यहाँ पे जो है वही बता रहे हैं कि अगर ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं हुआ तो ज़्यादा डिस्ट्रेस भी नहीं हुआ है, ठीक। और इसके साथ साथ जो है राइटर ये भी बता रहे हैं कि देखिए ये, लेकिन हमें जो है यहाँ पे बहुत सारे रीजंस हैं कि सैलरी का ना बढ़ना जो है, जैसे फॉर एग्जांपल बहुत ज़्यादा वर्कर्स वेजेस जो हैं एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि सैलरी बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट करना, ठीक है, तो यहाँ पे जो है प्रोडक्टिविटी उतनी ना निकलना, तो एक भी एक ये रीज़न है, ठीक। तो राइटर यही बता रहे हैं कि देखिए लेकिन हमें जो है जिस हिसाब से हमारे economic structures, demographic structures, distress जिस तरह से चेंज होती जा रही है, हमें इस पर अभी काम करने की ज़रूरत है ताकि हमारी जो प्रॉब्लम है एम्प्लॉयमेंट जनरेशन्स की, उस चीज़ को जो है हम रिजॉल्व कर सकें, ठीक है। तो नेक्स्ट आर्टिकल पर चलते हैं। देखिए यहाँ पे एक्सप्लेनेशन पेज के आर्टिकल पे है इंडिया और चाबहार जो ईरान का पोर्ट है उस पे जो है बात करना शुरू हुआ है। अभी क्या हुआ है देखिए, इंडिया और ईरान ने अभी जो है दस साल का, मंडे को दस साल का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है कि इंडिया और चाबहार पोर्ट पे वापस काम करना शुरू करेंगे। चाबहार जो है बहुत ज़्यादा डीप वाटर पोर्ट है ईरान का, ठीक है, जो कि ईरान का इस्तान बलूचिस्तान प्रोविंस में पड़ता है ये, ठीक है। ये काफ़ी क्लोज़ है इंडिया से और आपको पता है कि देखिए ईरान पे फोकस करने का reason, one of the reason ये है क्योंकि पाकिस्तान का जो ग्वादर पोर्ट है उससे हमारा नहीं बनती है, पाकिस्तान में, और ग्वादर का जो है यूज़ चाइना भी कर रहा है one belt one road initiative के थ्रू। तो हमें जो है ईरान के द्वारा जो है कॉन्टैक्ट करना पड़ा, ठीक है। ये काफ़ी लंबे टाइम से चल रहा है और यहाँ पे जो है अभी इस एमओयू में जो साइन हुआ है दस साल तक इन्वेस्टमेंट, उसमें इंडिया की जो है I P G L यानी Indian port ports global limited और ports and marine organisation of Iran यानी तेहरान की जो है इनकी पीएमओ और हमारी जो I P G L है ये दोनों मिलकर काम करेंगी इसमें। और I P G L ने ये बोला है कि वो 120 मिलियन जो है यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करेगी डॉलर्स का, ताकि पोर्ट का जो है डेवलपमेंट हो सके। और इसके साथ साथ इंडिया ने ये भी बात बोली है कि 250 मिलियन जो है रुपी इन्वेस्ट करेगी किस चीज़ पे, यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड जो है चीज़ों को इन्वेस्ट करने के लिए, बढ़ाने के लिए, ठीक है। और यहाँ पे थोड़ी सी जो है हिस्ट्री की बात चल रही है, देख लेते हैं ग्लांस। देखिए अगर हम बात करें चाबहार की तो राइटर बता रहे हैं कि इसकी शुरुआत नाइनटीन सेवेंटी से ही हो चुकी थी। सबसे पहले जो है एक्शन उठाया गया था कब, 2002 में हसन रूहानी, कौन थे ये, ईरान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र थे उस समय के प्रेसिडेंट सैयद मोहम्मद खातमी के टाइम पे, ठीक है। और आ, मिस्टर जो हुसैन हसन है उन्होंने जो है ब्रजेश मिश्रा जो इंडिया के डेवलपिंग पार्ट में थे, यानी डेवलपिंग ऑफ the port के काउंटर पार्ट में थे, तो उन लोगों से इन्होंने बात करके जो है पाकिस्तान के पोर्ट के वेस्ट में जो 72 किलोमीटर्स आपका जो ईरान का पोर्ट है चाबहार पोर्ट, इस पर काम करने की बात शुरू करी। और 2023 में इसी चीज़ को आगे बढ़ाते हुए प्रेसिडेंट खातमी जो हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर जो हैं अटल बिहारी वाजपेयी जी से मिले और उन्होंने साइन किया इस पे कॉपरेशन के लिए कि हम काम करेंगे, ठीक है। और इन दोनों कंट्री ने मिलकर साउथ एशिया और पर्शियन गल्फ को जोड़ने का काम किया, किससे, चाबहार पोर्ट से। और इसके साथ साथ इंडिया को क्या मौका मिला, अफगानिस्तान, सेंट्रल एशिया और यूरोप में जो कि ट्रेड करने का एक मौका मिला, ठीक। इसके साथ साथ जो है यहाँ पे ये जो कन्वर्जेंस है वो आगे बढ़ता गया और इंडिया के इस स्टेप से काफ़ी ज़्यादा इसको सिग्निफिकेंट मिला किसके लिए, क्योंकि अफ़गानिस्तान तक के लैंड को एक्सेस करने में, क्योंकि पाकिस्तान के थ्रू तो हम नहीं जा पा रहे थे, ठीक है। तो अफ़गानिस्तान जो है काफ़ी लैंडलॉक्ड एरिया, उसके पास सी नहीं है, तो वहाँ तक रीच करने में इंडिया ने जो है चाबहार का काफ़ी सपोर्ट लिया है और इन लोगों ने जो है आगे बात बढ़ाई। लेकिन यहाँ पे इशू तब रेज़ हुआ जब यूएस ने सैंक्शंस लगा दिए थे, क्योंकि यूएस और ईरान ईरान का काफ़ी ज़्यादा जो है क्लेम चलता है। उस समय जॉर्ज वी बुश थे, ठीक है, डब्ल्यू बुश थे, तो उन्होंने क्या करा कि एक्सेस ऑफ एविल का टैग दिया था किसको, ईरान और इराक और नॉर्थ कोरिया को, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि इंडिया और यूएस का रिलेशन काफ़ी अच्छा था। तो अब क्या हुआ, यूएस ने इन पे सैंक्शंस लगाने की वजह से इंडिया को जो चाबहार पोर्ट का डेवलपमेंट था उसको पेंडिंग में रखना पड़ गया, ठीक है। अब जैसे ये सेम चीज़ अभी इससे 2018 में भी हुआ था, ठीक। अब जैसे फिर उसके बाद काफ़ी टाइम बाद क्या हुआ कि 2000, एक मिनट, एक लंबे टाइम के बाद 2015 में वापस से इंडिया ने 100 मिलियन जो है कंस्ट्रक्शन बढ़ाया अपना Delaram western Afghanistan to Zaranj तक, जो ईरान पे है, अफगान बॉर्डर के पास, ठीक है। और उसके बाद 2015 में ईरान और इसके साथ जो पी फाइव पी माइनस प्लस वन जो फ्रूट है, इन चीज़ पे काम किया, ठीक है। और इसके साथ साथ जो है ईरान ने आगे चीज़ें बढ़ाई और इन्होंने जो है अपने काम को अफ़गानिस्तान के जो प्रेसिडेंट अशरफ गानी हैं इनके साथ जो है इन्होंने भी विजिट किया था इंडिया को, और इन्होंने इसको इंडिया को बोला कि चाबहार पोर्ट कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इंडिया के साथ, उसके साथ साथ आसपास के वेस्ट एशिया के कंट्रीज़ के लिए भी। और इसी चीज़ को आगे ध्यान में रखते हुए 2015 में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो हैं वो एग्री हुए थे किस बात के लिए, ईरान के साथ क्लोजली वर्क करने के लिए, ठीक है। लेकिन फिर वही है वापस दिक्कत कब हुई, 2017 में जब डोनाल्ड ट्रंप आए थे तो उस समय वापस इन लोगों का जो है ईरान पे सेक्शंस लगना था। लेकिन उससे पहले प्राइम मिनिस्टर मोदी ने भी 2016 में ईरान के साथ जो है इंटरनेशनल ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर जो है बनाने की बात करी थी, ठीक है। ट्राइलेटरल एग्रीमेंट साइन हो गया था, लेकिन 17 में वापस जो है आ, लेकिन 17 में जो है वापस डोनाल्ड ट्रंप के ईरान के ऊपर सैंक्शंस की वजह से काफ़ी फेस करना पड़ा, लेकिन दिल्ली ने फिर भी जो है अपने आप को रोका नहीं और ईरान के साथ इस काम पे लगा रहा। और क्योंकि देखिए आपको पता होगा चाइना जो है पाकिस्तान में काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिवली काम कर रहा है, तो इसलिए इंडिया का ईरान पे काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, ठीक है। अभी रिसेंट टाइम पे अगर डेवलपमेंट देखें तो यहाँ पे जो है इंडिया ने अभी 140 टन और 400 100 टन की कैपेसिटी में अलग अलग इक्विपमेंट सेट किए हैं वहाँ पे ईरान में, ठीक। और इसके अलावा आईपीजीएल भी काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहा है चाबहार पे, और अभी जो है 2018 में भी जो है इंडिया की तरफ से काफ़ी डेवलपमेंट हुआ है और 19,000 जो है 20 फुट इक्विपमेंट्स भी वहाँ लगाए गए हैं पोर्ट्स पे, ठीक। और इसके अलावा जो है आपका यहाँ पे इंडिया की तरफ से काफ़ी ज़्यादा फैसिलिटीज़ भी दी जा रही हैं, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप बात करोगे कोविड में, पेंडेमिक में काफ़ी ज़्यादा वैक्सीन्स देना, इसके अलावा हमने वीट जो है ट्रांसफ़र करी हैं। इसके साथ चाबहार में अभी 2021 में 40,000 लीटर्स ऑफ जो इन्वायरमेंटल फ्रेंडली मैलेथॉन जो पेस्टिसाइड्स है उसको भी जो है हमने भेजा है ईरान के लिए, ठीक है। और अभी जो अगर आप बात करोगे 2023 में जो प्राइम मिनिस्टर मोदी जी हैं उन्होंने जो है उनके जो प्रेसिडेंट इब्राहिम रईसी हैं उनके साथ जोहान्सबर्ग में जब ब्रिक्स की मीटिंग हुई थी तब भी इन्होंने डिस्कस किया था कि हम ईरान की जो चाबहार पोर्ट वाला जो प्रोजेक्ट है उसको अब तेज़ी से आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। इसके साथ साथ इन्होंने ये भी बात करी चाबहार के साथ जो international north north trade corridor है इसको मिलाने की बात करी है, ठीक है। देखिए इंटरनेशनल नॉर्थ ट्रेड कॉरिडोर जो है वो आपके रशिया रशिया और यूरोप को भी कनेक्ट करता है। तो इन लोगों का प्लान है कि चाबहार के पोर्ट को इस I N S T के साथ जोड़ने का, ठीक है। तो अब बात चल रही है, लेकिन अब देखते हैं आने वाले टाइम पे इससे क्या होगा कि बहुत ही अच्छा एक कॉपरेशन बन जाएगा पर्शियन गल्फ को कैस्पियन सी से लेकर नॉर्दर्न यूरोप वाया रशिया तक इसका जो कनेक्शन कनेक्टिविटी है वो बढ़ जाएगी, ठीक है। तो यही अब काम चल रहा है, बाकी ये सब चीज़ें इन्होंने बोला वही है, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं।
देखिए इधर एक आर्टिकल है जीनो ट्रांसप्लांटेशन, जेनो ट्रांसप्लांटेशन का, सॉरी। इसमें क्या है, देखिए जेनो ट्रांसप्लेशन, ट्रांसप्लांटेशन मतलब क्या होता है कि ऑर्गन्स का ट्रांसप्लांट करना ह्यूमंस में, किसके ऑर्गन्स का, एनिमल के ऑर्गन्स का, ठीक है। तो स्पेशली किस एनिमल का यूज़ किया, यहाँ पे यूज़ किया गया है पिग का। अब पिग का देखिए पहली बार नहीं हुआ है, इससे पहले भी बहुत बार 50 साल पहले भी जो है ऑर्गन्स पिग से ट्रांसप्लांट करवाया गया है, लेकिन अभी जो है ये पहली बार हुआ है कि पिग की जो है किडनी ट्रांसप्लांट करी है। इससे पहले केस 2022 में एक आया था जिसमें पिग की जो हर्ट होती है ना वो ट्रांसप्लांट करा था एक इंसान को, लेकिन 2 महीने बाद उनकी डेथ हो गई। तो अभी न्यूज़ क्या है, तो ये पहले आदमी हैं जिन्होंने रिचर्ड स्लेमन, ठीक है, जिन्होंने पिग की किडनी ट्रांसप्लांट कराई थी अपने बॉडी में, लेकिन 2 महीने बाद अब इनकी डेथ हो चुकी है, ठीक है। तो अब बात आ जाती है कि जेनो ट्रांसप्लांटेशन क्या है। देखिए यहाँ पे अगर हम यूएस फूड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन के अकॉर्डिंग डेफिनेशन देखें तो जैसे लाइफ सेल्स होती हैं, टिश्यूज़ होती हैं या ऑर्गन हो गया किसी भी एनिमल से, ठीक है, या फिर ह्यूमन बॉडी के जो फ्लूइड, सेल, टिश्यू या ऑर्गन्स को ट्रांसप्लांट, ट्रांसप्लांट करना नॉन ह्यूमन एनिमल सेल्स के थ्रू, उसे हम जो है जीनो ट्रांसप्लांटेशन कहते हैं, ठीक। तो अब जो है अब बात आती है कि यहाँ पे पिग जैसे ये काम कैसे करता है। अब देखो अब ये ट्रांसप्लांटेशन से पहले आ, क्या करते हैं, क्रिस्पर केस नाइन का आपने नाम सुना होगा। ये क्रिस्पर केस नाइन एक टेक्निक है, क्या करती है, जीन एडिटिंग करती है। तो जब ये एनिमल्स, जैसे फॉर एग्जांपल पिग का इन्होंने हर्ट लिया और इसको ह्यूमन के अंडर में डालना है, इसके अंदर में हर्ट को सेटल करना है, तो पहले पिग का जो हर्ट होगा ना इसमें चेंजेस करेंगे, इसके जीन को चेंज करेंगे। तो वो जीन को चेंज करने के लिए जिस टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जा रहा है वो क्रिस्पर केस नाइन है, ठीक है। तो इस हिसाब से जो भी चेंजेस करनी होती हैं सर्टेन पिग्स के जो जीन्स होती हैं, ठीक है, जिससे ताकि वो शुगर प्रोड्यूस करे, एंटीबायोटिक्स प्रोड्यूस करे इम्यून सिस्टम के लिए, जैसे इंसान का हर्ट करता है, तो उस तरीके से चीज़ों को चेंज किया जाएगा, ठीक है। तो अब बात आती है कि भैया सुअर ही क्यों, पिग ही क्यों। देखिए 50 साल पहले भी इसको जो है ट्राई किया जा चुका है। इसका मेन सबसे बड़ा रीज़न ये है कि काफ़ी ज़्यादा इसका जो बॉडी का सिस्टम है ना, एनाटॉमी है पिग की, वो काफ़ी सिमिलर है ह्यूमन से और कॉस्ट इफेक्टिव भी है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात, जो पिग की ब्रीड है वो ईजिली जो है बहुत जल्दी से बढ़ाए भी जा सकते हैं, ठीक। अब इसके साथ साथ जो है यहाँ पे इससे पहले केस जो है 2022 में केस आया था जीनो ट्रांसप्लांटेशन से जो है पिग का हार्ट ट्रांसप्लांट किया था, अभी तो किडनी किया है लेकिन वो फेलियर रहा है, ठीक है। और अब कॉम्प्लिकेशंस क्या है, देखिए कॉम्प्लिकेशंस तो इसमें अभी तक ये आ रहा है कि क्या होता है कि जब ये ट्रांसप्लांट होता है ना तो पेशेंट को इम्यूनोसप्रेसेंट के स्टेज में डाला जाता है। That means patient जो है वल्नरेबल है डिजीज़ और, और कॉम्प्लिकेशंस के लिए। तो मतलब अगर बाई चांस जो ऑर्गन इस पेशेंट्स को दिया गया है, माइट भी हो सकता है उस ऑर्गन के अंदर में छुपे हुए कुछ जीन हो या कुछ छुपे हुए जो हैं सेल्स हो जो पर्टिकुलर कोई डिजीज़ कॉज कर सकती है, ठीक है। हो सकता है वो ह्यूमन के ब्लड में जाके या उसके ऑर्गन में सेटल होने के बाद वो अपना रिएक्शन शुरू करे, है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से थोड़ा फेलियर होता हुआ, या फिर हो सकता है इन्फेक्शन हो जाए इससे, है ना। तो ये कंसर्न है।
तो अभी जो है इसमें बात चल रही है, लेकिन राइटर पूछ रहे हैं यहाँ पे एक चीज़ और है कि क्या ज़रूरत है इन जैसे चीज़ों को। तो यहाँ पे 2024 में एक आर्टिकल पब्लिश हुआ था नेचर नोटेड में, इसमें ये बताया गया था कि यूएस में भी ना कम से कम 90,000 पेशेंट्स किडनी ट्रांसप्लांट के लिए वेटिंग में है और हर साल यूएस में कम से कम 3,000 लोग मरते हैं वेटिंग लिस्ट में ही, कि मिला ही नहीं है और वेट करते करते डोनर जो ऑर्गन मिला नहीं और उससे पहले ही लोगों की डेथ हो गई, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा एक है, तो साइंस का रिसर्च चल रहा है इसमें, अगर ये ऐसा कुछ एनिमल्स का हो जाए तो काफ़ी ज़्यादा इस, इस इशू को हम रिजॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल, लास्ट आर्टिकल देख लेते हैं। देखिए अभी हमारा एक टेलीस्कोप है, जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप। इन्होंने जो है 55 कैनक्री जो एक प्लैनेट है, रॉकी प्लैनेट है, ये ऑलरेडी बताया जा चुका है, लेकिन अभी इसके बारे में बताया है कि इसका जो एनवायरनमेंट है ना उसमें कार्बन डाइऑक्साइड और मोनोऑक्साइड जैसे गैस पार्टिकल्स काफ़ी ज़्यादा हैं। तो ये अभी रिसर्च हुई है, पता चला है। और इसका सबसे पहले अगर आप बात करोगे, सबसे पहले बात करोगे कि जो कैन कैनक्री 55 है वो कब डिस्कवर हुआ था, 2004 में, ठीक है। और ये काफ़ी ज़्यादा जुपिटर और सैटर्न से काफ़ी ज़्यादा सिमिलैरिटी रखता है, लेकिन माना गया है कि काफ़ी ज़्यादा ये गैसियस है, गैस जाइंट की तरह बहुत ज़्यादा गैसेज हैं। और अब देखिए यही है कि सोलर सिस्टम को।